गुड डे स्टूडेंट्स, मैं Dr Smita Sharma और मैं आपको बीएससी पार्ट सेकंड का पेपर सेकंड पढ़ा रही हूँ, जिसका हम यूनिट फोर्थ कर रहे हैं। यूनिट फोर्थ का जो चैप्टर हम अभी पढ़ रहे हैं उसका नाम है सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स, तरंगों का अध्यारोपण। इसमें हमने इस चैप्टर में इंटरफेरेंस और बीट्स के बारे में हमने पढ़ लिया था, व्यतिकरण और विस्पंद के बारे में हमने पढ़ लिया। आज हम नया टॉपिक पढ़ेंगे इसके अंदर, जिसका नाम है संयुक्त स्वर, कॉम्बिनेशन टोन्स। तो पहले तो ये है कि कॉम्बिनेशन टोन की डेफिनेशन क्या है, उस वो है क्या चीज़। तो a combination tone is a psycho acoustic phenomena. अब साइको अकॉस्टिक फिनोमेना क्या है? एक मनोविश्लेषणात्मक घटना है। तो a combination tone is a psychoacoustic phenomena of an additional tone or tones that are artificially perceived when two real tones are sounded at the same time. इसका क्या मतलब हुआ? संयोजन टोन एक अतिरिक्त स्वर की एक मनोविश्लेषणात्मक घटना है जिसे कृत्रिम रूप से महसूस किया जाता है जब एक ही समय में दो वास्तविक स्वर बजाए जाते हैं। ये तो हो गई इसकी डेफिनेशन। अब इस चीज से आप क्या समझ रहे हैं? इसका मतलब ये है कि जब वास्तविक दो टोन्स, दो स्वर एक साथ बजाए जाते हैं तो हमारे को आ, मतलब मन से आपको एक अतिरिक्त स्वर सुनाई देने लगता है, अतिरिक्त स्वर या कई सारे स्वर सुनाई देते हैं। और ये जो घटना है ये मतलब कृत्रिम रूप से वास्तव में नहीं हो रहे, लेकिन हमारे को महसूस ऐसे होते हैं कि इसके आ, कुछ एडिशनल, कुछ अतिरिक्त स्वर भी सुनाई दे रहे हैं। और ये जो अतिरिक्त स्वर सुनाई देने की जो ये घटना है, ये घटना हमारी कॉम्बिनेशन टोन्स कहलाती है। अब इस खोज का ये जो कॉम्बिनेशन टोन्स है कि हमारे जो वास्तविक स्वर बज रहे हैं उनके अलावा भी हमारे को कुछ आर्टिफिशियल टोन्स कृत्रिम रूप से हमारे को महसूस होते हैं। उसकी खोज जो है वो एक वायलिन वादक थे, वायलिनिस्ट थे, उन्होंने करी थी। उनका नाम था ग्यूसेप टार्टिनी। इन्होंने करी थी, हालांकि कुछ थोड़े कंट्रोवर्शियल है और भी कई जो म्यूजिक बजाने, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाने वाले थे, उन्होंने भी इसकी आ, खोज करी थी, लेकिन वास्तविक रूप से टार्टिनी को इसका श्रेय दिया जाता है और इसीलिए इन कॉम्बिनेशन टोन्स को टार्टिनी टोन्स भी कहते हैं। अब ये है कि ये कॉम्बिनेशन टोन्स जो हैं वो क्या हो गई, ये है मान लो आपने दो टोन्स जो हैं, दो म्यूज़िक आपने एक साथ बजाई, तो वो उन दोनों म्यूज़िक का कॉम्बिनेशन, उसके ओवरटोन्स वगैरह तो सुनाई देंगे ही, इसके अलावा कुछ एडिशनल, कुछ अलग से टोन्स आपको सुनाई देना शुरू कर देती है जो वास्तव में नहीं होती हैं, वो महसूस होने लगती हैं। तो वो क्यों महसूस होती है, उस घटना का हम यहाँ पर मैथमेटिकल एनालिसिस पढ़ेंगे। मतलब वो जो घटना हो रही है उसका हम फिजिक्स पढ़ेंगे उसके पीछे कि वास्तव में ये घटना क्यों होती है। अब ये है कि ये आपको जैसे कान से सुनाई दे रही है, आपको दो स्वर एक साथ बजाए दिए तो साधारण इंसान के लिए तो वो एक म्यूज़िक का पार्ट ही होता है, लेकिन अगर हम कोई म्यूज़िक म्यूजिशियन की नज़र से देखें तो हमारे को वो एक एडिशनल टोन जो सुनाई देता है वो हमारे लिए या तो बेनिफिशियल होता है या हमारे को वो इरिटेट करता है म्यूजिशियन के लिए। नॉर्मल इंसान के लिए तो वो म्यूज़िक का पार्ट ही बन जाता है। तो उसके आवश्यक ये इतना सारा पढ़ने की हमें ज़रूरत क्या है, और ये भी दिमाग में आता है कि एडिशनल टोन जनरेट कैसे हो रही है और हम जनरेट हो रही है या ये हमारे केवल दिमाग की उपज है, ये चीज़ हमारे को देखना पड़ेगा। तो इसको पढ़ने, मैथमेटिकली हम इसको पढ़ने से पहले हम इसके बारे में क्यों सोचें, इसके मतलब प्रैक्टिकल एप्लीकेशन क्या है, क्यों हमारे को यहाँ पर उसके बारे में बताया जा रहा है। तो संयुक्त स्वर की सहायता से वास्तव में तो क्या होता है, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट को ट्यून करना होता है। आपने देखा होगा जब भी कोई म्यूजिशियन इंस्ट्रूमेंट को बजाना चाहता है तो वो उसको पहले हल्का सा थोड़ा सा बजा के और फिर उसके स्ट्रिंग्स को टाइट करेगा, लूज करेगा। ऐसे कोई भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है जिसमें जहाँ पर ट्यूनिंग की कहते हैं ना कि पहले इंस्ट्रूमेंट को ट्यून करते हैं। ट्यून करने का मतलब है कि जिस वक्त वो जो स्वर बजा रहे हैं वो ही परफेक्टली सुनाई दे। तो ये जो कॉम्बिनेशन टोन्स है इसका महत्व इसलिए है क्योंकि इससे किसी इंस्ट्रूमेंट को ट्यून करना बहुत आसान हो जाता है और वो ठीक से काम करना शुरू कर देता है। अब हम पढ़ेंगे इसके अंदर कॉम्बिनेशन टोन के बारे में।
तो वास्तव में कॉम्बिनेशन टोन्स क्या हैं? तो अब हम ये मैंने एक आपको जनरल आउटलुक दिया था जो हम कॉम्बिनेशन टोन से समझ सकते हैं। अब हम उसके पीछे की फिजिक्स पढ़ेंगे। बेसिकली ये चीज़ घटना कैसे जन्म लेती है और इसके पीछे की मैथमेटिकल एनालिसिस हम कैसे समझा सकते हैं। तो जब दो ध्वनि स्रोतों जैसे दो स्वरित्रों को जिनकी आवृत्ति अलग-अलग है एक साथ बजाया जाता है तो उनमें उत्पन्न सरल आवर्ती तरंगों के अध्यारोपण के फलस्वरूप जो परिणामी तरंग तथा उसकी आवृत्तियां प्राप्त होती हैं, इसके अतिरिक्त हमें कुछ अन्य आवृत्तियां भी प्राप्त होती हैं जिन्हें कान से स्पष्ट सुना जा सकता है। ये संयुक्त स्वर कहलाते हैं। मतलब क्या हो गया? मतलब स्वरित्र मतलब tuning fork. Whenever two tuning forks of different frequencies are sounded together, then due to superimposition of simple harmonic waves generated, a resultant wave and its different frequencies are obtained. But along with these frequencies, some more frequencies are obtained that can be heard, that are clearly audible to our ears, and these are called combination tones. तो मतलब क्या है कि हमने इसको फिजिक्स पॉइंट ऑफ व्यू से हमने कह दिया कि दो अगर हम ट्यूनिंग फोर्क ले जिनकी फ्रीक्वेंसीज डिफरेंट है और उनको हम एक साथ बजाते हैं, तो उन बजाने के कारण क्या होगा, दोनों में से वेव्स प्रोड्यूस होंगी, साउंड वेव्स जनरेट होंगी। तो वो जो साउंड वेव्स हैं, सिंपल हार्मोनिक वेव्स, उनके सुपर इम्पोजिशन या अध्यारोपण से हमारे को रिजल्टेंट वेव मिलेगी किसी भी पॉइंट पे, और उस कारण से जो फ्रीक्वेंसीज, डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज हमारे को मिलेंगी, first harmonic, second harmonic and so on, इस तरीके से हमारे को मिलेंगी। लेकिन इसके अलावा भी जो कॉम्बिनेशन हम सोच रहे हैं, इसके अलावा भी कुछ फ्रीक्वेंसीज हमारे को प्राप्त होती हैं जो हम डिनाई नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे कान को बहुत स्पष्ट रूप से वो सुनाई देती हैं। और ये जो अतिरिक्त फ्रीक्वेंसीज जो हम प्रिडिक्ट नहीं कर रहे, जो हम सब सोच रहे हैं कि ये नहीं हो सकती, वो हमारे को सुनाई दे रही हैं, तो वो फ्रीक्वेंसीज हमारी कॉम्बिनेशन टोन्स कहलाती हैं।
अब ये जो कॉम्बिनेशन टोन्स हैं, इनको हम जो सिंपल अभी हमने superposition of simple harmonic waves का जो अध्ययन किया, उसमें हमने व्यतिकरण विस्पंद पढ़ लिया, उससे हम इसको समझा नहीं सकते। क्यों नहीं समझा सकते? क्योंकि वो जो घटनाएँ हैं, वो घटनाएँ हमारी रैखिक समघात समीकरण को संतुष्ट करती है। उसमें लीनियर होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशंस के आधार पर आधारित है वो घटनाएँ, तो लीनियर इक्वेशंस हैं उसके अंदर। लेकिन ये वाली जो घटना है ये नॉन लीनियर है। ये घटना क्या है भाई, आपने कहा कि ये चीज़ हमारी बढ़-, बढ़ेगी तो ये चीज़ इसके मुकाबले कम होगी, ठीक है। तो जैसे जैसे ये चीज़ बढ़ती गई, दूसरी जो इसका प्रोडक्ट है वो डिक्रीज होता गया, या इसके बढ़ने के साथ ये जो चीज़ है, ये प्रोडक्ट है वो इंक्रीज होता है। तो हम कैसे, अगर इनपुट को बढ़ाते गए तो आउटपुट भी बढ़ता गया। तो ये इस तरीके का जो प्रभाव है वो लीनियर प्रभाव होता है, रैखिक प्रभाव होता है। लेकिन ये जो घटना हम अनुभव कर रहे हैं, जो हमारे कान जो, तो वो लीनियर घटना तो आ ही रही है। मतलब अगर आपके फ्रीक्वेंसी, अ, के सुपर पोजीशन से हमारे को उसकी डबल फ्रीक्वेंसी, चार गुनी फ्रीक्वेंसी सुनाई देनी चाहिए, तो वो तो हमें दे ही रही है। लेकिन जो फ्रीक्वेंसी हम प्रिडिक्ट नहीं कर पा रहे उस लीनियर या रेखीय प्रभाव से, वो भी हमें सुनाई दे रही है। तो उस चीज़ को समझाने के लिए हमें अरैखिकता को समझना पड़ेगा, यानी नॉन लीनियर इफेक्ट को हमें यहाँ पे समझना पड़ेगा। अब ये नॉन लीनियर इफेक्ट हमारा जनरेट कहाँ से हो रहा है? तो ये जो बेसिकली जो नॉन लीनियर प्रभाव है वो हमारे कान के अंदर पैदा हो रहा है। अब ये कैसे हो रहा है? ये हमारे कर्ण पट में स्थित बेसलर झिल्ली पर ध्वनि तरंगों के घिरने, गिरने से उनमें उत्पन्न अनुक्रिया में निहित है। मतलब ये जो घटना आपकी आ रही है, जो नॉन लीनियरिटी आ रही है आपकी, वो बेसिकली कहाँ से आ रही है? ये जनरेट होती है, एक बेसलर मेम्ब्रेन होती है जो हमारे ईयर ड्रम के अंदर होती है। तो हमारे कान के अंदर जो ईयर ड्रम है उसके पास में एक बेसलर मेम्ब्रेन होती है। जब इस बेसलर मेम्ब्रेन के ऊपर आपकी जो साउंड वेव्स हैं वो इस पे गिरती है तो उसका जो रिजल्टेंट रिस्पॉन्स है वो हमारा ये जो नॉन लीनियर प्रभाव है इसको पैदा करता है। तो यहाँ से हमारा कॉम्बिनेशन टोन का जनरेशन होता है। अब ये कॉम्बिनेशन टोन का हम मैथमेटिकल एनालिसिस कर लेते हैं, जिससे हमारे को इस घटना के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त होगी।
तो अब इसका गणितीय विश्लेषण हम करेंगे। तो हम गणितीय विश्लेषण में हम सपोज करते हैं कि माना पीटी ध्वनि स्रोत द्वारा उत्पन्न ध्वनि का कर्णपट के पास दाब है। तो क्या चीज हमने सपोज करी, पी जो है वो एक प्रेशर है जो जो ईयर ड्रम है उसके पास जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है किसी भी साउंड वेव्स के द्वारा, जो ईयर ड्रम के पास जो साउंड वेव्स प्रोड्यूस हो रही है उनका जो प्रेशर है वो पीटी है। यानी PT pressure is near is the pressure of the sound near ear drum, ear drum के पास जो साउंड है उसका प्रेशर है। अच्छा, माना कि क्यूटी कर्णपट की अनुक्रिया या कंपन के कारण विस्थापन है, और हमने क्या सपोज करा, क्यूटी जो है वो एक डिस्प्लेसमेंट है, विस्थापन है। किसका विस्थापन है? क्योंकि साउंड आएगी तो बेसलर मेम्ब्रेन हिलेगी, तो उसका जो ईयर ड्रम की जो रिस्पॉन्स है या कंपन के कारण जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, उस मेम्ब्रेन का जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ड्यू टू वाइब्रेशन, वो हमने क्यूटी से रिप्रेजेंट करा है। अब हमने ये कहा है कि ये जो डिस्प्लेसमेंट है इट इज़ नॉन लीनियर, क्योंकि हमने ये कहा कि ये सुपरपोजिशन के सिद्धांत की पालना नहीं करता, अध्यारोपण के सिद्धांत की पालना नहीं करता। तो अगर नॉन लीनियर फंक्शन है तो इसका मतलब क्या हो गया, क्यूटी जो है वो पीटी का नॉन लीनियर फंक्शन है। तो नॉन लीनियर फंक्शन को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? अगर लीनियर होता तो हम सीधे ये लिख देते Q T is equals to alpha P T, है ना। लेकिन नॉन लीनियर है इसलिए हम इसके अंदर plus beta P square T लिख सकते हैं, plus gamma P cube T लिख सकते हैं। इस तरीके से इक्वेशन बना सकते हैं जहाँ alpha beta gamma are simply some constant. अब जो, जो ये हमने पीटी माना है, ये पीटी क्या चीज़ है? ये एक चीज़ आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, पीटी जो है ये मैंने स्मॉल पीटी लिखा हुआ है, ठीक है। तो क्यूटी जो है वो पीटी का नॉन लीनियर फंक्शन है और हमने उसको इस इक्वेशन से रिप्रेजेंट करा है। अब पीटी यहाँ पर क्या चीज़ है पहले ये देख लेते हैं। पीटी जो है दोनों दो ध्वनि तरंगों के अध्यारोपण से प्राप्त तरंग है। तो पीटी क्या है? पीटी जो है रिजल्टेंट वेव डिस्प्लेसमेंट प्रोड्यूस्ड है जो due to superposition of two sound waves generate होता है। दो ध्वनि तरंगों के अध्यारोपण से जो प्राप्त तरंग होती है उसका विस्थापन है, डिस्प्लेसमेंट है।
और हम ये मान लेते हैं सरलता के लिए, जब हम मैथमेटिकल एनालिसिस करते हैं फर्स्ट टाइम तो हम बहुत सारी जो कॉम्प्लेक्स चीज़ें हैं उनको सिंप्लीफाई करते चलते हैं। तो हम सरलता से देखो कोई भी डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन कैसे होती है, ए कॉस ओमेगा टी या ए साइन ओमेगा टी, इस तरीके से होती है। तो हमने उसको फर्दर सिंप्लीफाई करने के लिए इनिशियली ये मान लिया ए जो है वो वन है, यानी आयाम उसका एक है। तो सरलता के लिए दोनों तरंगों के लिए हम ए को वन मान लेते हैं। तो इस और फेज जो है वो कला जो नियतांक है वो भी जीरो है, सब कुछ हमने सरल मान बना लिया। तो हमारी जो equation A cos omega t plus phi होती है वो सिंपली क्या हो जाएगी, विस्थापन की समीकरण पहले तरंग स्रोत के लिए हो जाएगी P one cos omega one T और दूसरी स्रोत के लिए हो जाएगी P two cos omega two T. यानी ये डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन ये पहले साउंड सोर्स से जो साउंड आ रही है उसके कारण डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है और ये दूसरे वाले के कारण डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है। अच्छा, इनको हम ओमेगा को हमें पता है टू पाई न्यू टी लिख सकते हैं, टू पाई न्यू लिख सकते हैं और ओमेगा टू को two pi nu two T लिख सकते हैं, जहाँ न्यू वन और न्यू टू फ्रीक्वेंसीज हैं। अब हमारा वही जो अगर दोनों वेव्स सुपर इम्पोज होंगी तो दोनों डिस्प्लेसमेंट ऐड होंगे, तो ऐड हो गए हमारे। पीटी हमने एक जनरल निकाल लिया, PT will be P one T plus P two T. तो इनके मान रख दीजिए, cos omega one T plus cos omega two T, ये आपकी इक्वेशन टू आ गई। अब ये जो cos omega one T plus cos omega two T आ रही है, ये हमारे साधारण सुपर इम्पोजिशन का फॉर्मूले से आ रही है, लेकिन हम हमारे को जो डिस्प्लेसमेंट दिखाई दे रहा है वो पीटी नहीं दिखाई दे रहा, हमें तो क्यूटी दिखाई दे रहा है। तो क्यूटी क्या है? क्यूटी जो है वो जो साधारण डिस्प्लेसमेंट अध्यारोपण के सिद्धांत से होना चाहिए था उसका नॉन लीनियर फंक्शन है, अरैखिक फलन है। तो हम पीटी का मान समीकरण एक में रख देते हैं, रख दीजिए। तो हमने ये मान रख दिया, तो देखो क्या आ गया, क्यूटी बराबर alpha cos omega one T plus cos omega two T plus beta cos omega one T plus cos omega two T का होल स्क्वायर प्लस गामा इस पूरी टर्म का whole cube and so on, ऐसे हो जाएगा। ये थर्ड इक्वेशन होगी। अब इसके अंदर आप ये देखिए, अगर बीटा का और गामा का मान जीरो हो जाता है तो क्या होगा, ऐसी स्थिति में क्यूटी जो है वो पीटी का रेखीय फलन हो जाएगा, लीनियर फ़ंक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि अल्फ़ा तो लीनियरिटी को फॉलो करता है, लेकिन बीटा से नॉन लीनियरिटी शुरू हो जाती है। तो इसका मतलब ये हो गया कि समीकरण तीन में बीटा के साथ जुड़ा हुआ पद द्विघात अरैखिकता प्रदर्शित करता है। होल स्क्वायर आ रहा है ना, तो इसका मतलब क्या हो गया, क्वाड्रेटिक नॉन लीनियरिटी को शो करता है। अब ये क्वाड्रेटिक नॉन लीनियरिटी जो है वो क्या असर डालती है वो हम देखेंगे बीटा का मान निकालने के लिए। इसके लिए हम क्या करते हैं, अब देखो इसको फर्दर सॉल्व जो करना है उसके लिए हम कुछ आइडेंटिटीज को यहाँ पर अच्छे से समझ लेते हैं। दो मिनट लगेंगे, आपको समझ आ जाएगा। देखो हमने पढ़ रखा है कॉस एक्स प्लस वाई यानी कॉस ए प्लस बी का फॉर्मूला पढ़ रखा है, कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला पढ़ रखा है। अगर दोनों के फॉर्मूले लगाएँ तो उनमें से क्या होती है, चार टर्म्स बनती हैं, cos A cos B plus sine A sine B और एक में cos A cos B minus sine A sine B. तो उसके अंदर कॉस की जो टर्म है वो तो क्या हो जाएँगी, दोनों जुड़ जाएँगी और साइन की टर्म दोनों कैंसिल हो जाएँगी। तो फाइनल आंसर क्या आएगा, two cos x cos y, ये आता है, है ना। तो कॉस एक्स कॉस वाई का मान क्या हो जाएगा, half of cos x plus y plus half of cos x minus y. ये एक आइडेंटिटी आपकी क्रिएट हो गई। अब इस आइडेंटिटी में अगर मैं कॉस एक्स की जगह एफ एक्स लिख लूँ और कॉस वाई की जगह एफ वाई लिख लूँ और कॉस इससे क्या होगा, इससे कॉस एक्स प्लस वाई क्या फंक्शन को शो करेगा, एफ एक्स प्लस वाई को, और कॉस एक्स माइनस वाई किस फंक्शन को शो करेगा, एफ एक्स माइनस वाई को शो करेगा। अगर ये सारे मान उपरोक्त समीकरण में रखें तो हमारे पास ये जो इक्वेशन है ये कैसा रूप ले लेगी, ये कुछ इस प्रकार का रूप ले लेगी। एफ एक्स एफ वाई बराबर half f x plus y plus half f x minus y. ये जो आइडेंटिटी हमने अभी निकाली है इसको अब हम आप अपनी इक्वेशन में यूज करेंगे। तो हम क्या करते हैं, हम केवल जो आपकी जो समीकरण थी ये वाली, इस समीकरण का केवल द्विघात वाला पार्ट यानी ये cos omega t plus cos omega two t का होल स्क्वायर वाला पार्ट एक बार उठाते हैं और इसको सिंप्लीफाई करते हैं इन आइडेंटिटीज की मदद से। ठीक है, तो करते हैं।
तो हमने यहाँ पर ये मान लिया कि थीटा वन जो है, इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लिया। इसको हमने थीटा वन लिख लिया, जो ओमेगा वन टी था, उसकी जगह मैंने थीटा वन लिख लिया, और जो ओमेगा टू टी था, उसकी जगह मैंने थीटा टू लिख लिया। तो इनका मान रख देते हैं तो ये आ जाएगा cos theta one plus cos theta two का होल स्क्वायर। लेकिन हमने कॉस एक्स और प्लस कॉस वाई हमने कैसे माना था? एफ़ एक्स और एफ़ वाई एफ़ वाई माना था। उसी हिसाब से ऊपर आइडेंटिटी के आधार पर मैं इनका मान क्या रख दूँगी? इसको तो मैं लिख लूँगी एफ़ थीटा वन और इसको मैं लिख लूँगी F theta two. F theta one plus F theta two का होल स्क्वायर लिख लिया। अब हम इसको ओपन कर लेते हैं। तो ओपन हमारा सिंपल तरीके से हो जाएगा F theta one F theta one मतलब whole square plus two F theta one F theta two plus F theta two F theta two. हो गया, ठीक है। अब एफ़ थीटा वन को मैं कैसे लिख सकती हूँ? एफ़ थीटा वन को मैं F theta one into F theta one, इसको मैं कैसे लिख सकती हूँ? ऊपर वाली आइडेंटिटी को मैं काम में लेती हूँ, इस वाली आइडेंटिटी को। ये क्या कहती है? एफ़ एक्स और एफ़ वाई का अगर गुणा है तो वो ऐसे लिखा जा सकता है। इसके आधार पर मैं लिख देती हूँ। कैसे लिख दिया? Half F theta one plus theta one plus half F theta one minus theta one. ठीक है, ऐसे ही इसको two half F theta one plus theta two plus half F theta one minus theta two लिख दिया। फिर इस वाले में भी यही आइडेंटिटी लगा दी, half F theta two plus theta two plus half F theta one minus theta two, theta two minus theta two. ठीक है, ये लगा दिया। अब इसमें क्या होगा, ये देखो, ये तो हो जाएगा half F two theta one, ये हो गया हाफ एफ जीरो प्लस ये टू टू कैंसिल हो गया तो F theta one plus theta two plus half F, half तो कट ही गया, F theta one minus theta two plus half F two theta two plus half F zero बन गया। अब ये थीटा वन थीटा टू के पुनः मान रख देते हैं जो हमने इनिशियली सपोज करे थे, यानी ओमेगा वन टी और ओमेगा टू टी रख देते हैं। तो ये क्या बन जाएगा आपका, ये बन जाएगा half cos two omega one t plus half cos two omega two t plus cos zero plus cos omega one plus omega two t plus cos omega one minus omega two t. ये आ गया है ना। ये हमने किसको, क्वाड्रेटिक इक्वेशन का जो हमारा डिस्प्लेसमेंट वाला पार्ट था उसको सॉल्व कर लिया। अब इस समीकरण में हम देखते हैं कि हमारे पास इसके अंदर कितनी सारी टोन्स आ रही है। हमारे पास तो केवल दो ही फ्रीक्वेंसी थी, ओमेगा वन और ओमेगा टू, लेकिन हमारे को क्या क्या सुनाई दे रही हैं, इसके हिसाब से हमारे को zero frequency, two omega one, two omega two, omega one plus omega two, omega one minus omega two frequencies भी मिलनी चाहिए। इसको हम मैथमेटिकली सॉल्व कर रहे हैं और ऐसा ही हमारे को महसूस होता है। हमारे को जो नॉर्मल फ्रीक्वेंसीज हैं उनकी ओवरटोन्स के अलावा हमारे को कुछ एडिशनल फ्रीक्वेंसीज भी सुनाई देती हैं जो हमारे omega one plus omega two, omega one minus omega two को रिप्रेजेंट कर रही हैं, जो ये नॉर्मल रेंज में नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन ये हमें आसान स्पष्ट रूप से सुनाई देती हैं। तो ये जो टोन्स हैं जो हमारी एग्जिस्ट नहीं करती थी लेकिन फिर भी हमारी को सुनाई देती हैं, वो कहलाते हैं कॉम्बिनेशन टोन। ये ही सारी कॉम्बिनेशन टोन्स हैं। ये तो अभी हमने केवल क्वाड्रेटिक टर्म को छेड़ा है। अगर हम थ्री थर्ड वाली टर्म को छेड़े ना और उसको सिंप्लीफाई करें तो हमारे को three omega one plus omega omega one two omega one plus minus omega two, omega two three omega two two omega two plus minus omega one ये भी मिलती हैं। तो इस प्रकार से हमारे को बहुत सारी एडिशनल टोन्स सुनाई देती हैं जो हमारी सिर्फ इसलिए जनरेट होती है। वो देखो वेव्स ने नहीं जनरेट करी, वेव्स ने तो सुपर इम्पोजिशन के हिसाब से जो नॉर्मल जो टोन्स थी वो ही उसको सुनाई देनी चाहिए थी, लेकिन जब वो जो डिस्प्लेसमेंट जो हमारा सुपर इम्पोजिशन के बाद जो रिजल्टेंट वेव जब हमारे कान से टकराती है तो कान की जो हमारी मेम्ब्रेन है, बेसलर मेम्ब्रेन है, वो क्या करती है, वो वाइब्रेट करती है, तो उसके कारण एक नॉन लीनियर इफेक्ट प्रोड्यूस हो जाता है और कुछ ऐसी टोन्स या फ्रीक्वेंसीज हमें सुनाई देने लग जाती हैं, एडिशनल फ्रीक्वेंसीज जो हमारी केवल उस मेम्ब्रेन के वाइब्रेशन के कारण जनरेट होती हैं और ये हमारी कॉम्बिनेशन टोन्स कहलाती हैं। तो ये एक हमने डिफरेंट इफेक्ट पढ़ा है सुपर इम्पोजिशन ऑफ वेव्स के अंदर, और ये नॉन लीनियर इफेक्ट है जो केवल हमारे कान के कारण, कान की जो मेम्ब्रेन है उसके कारण जनरेट होता है। नॉर्मल उसमें जो नेचर में ये फिनोमेना आपको ऑब्जर्व ऐसे नहीं होगा, ठीक है, लेकिन हमारे को खुद को बड़े आसानी से ये सुनाई देता है।
तो ये हमने कॉम्बिनेशन टोन्स के बारे में सब पढ़ लिया। अब ये चैप्टर हमारा यहीं पर ख़त्म होता है, सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स। नेक्स्ट हम जो पढ़ेंगे वो हमारा है स्टैंडिंग वेव्स। मैंने ये कहा था कि सुपरपोजिशन ऑफ वेव्स में चार प्रकार के प्रभाव हो सकते हैं। वो हमारा उसमें एक प्रभाव है व्यतिकरण, दूसरा है हमारा विस्पंद यानी इंटरफेरेंस और बीट्स, तीसरा हमारा था डिफ्रैक्शन। डिफ्रैक्शन का मैंने कहा था विवर्तन हमारा एक व्यतिकरण का ही एक स्पेशल केस है, तो उसको हम अलग से नहीं पढ़ेंगे। इसमें चौथा जो केस था वो हमने पढ़ा था स्टेशनरी वेव्स का, तो अप्रगामी तरंगों का। तो हमारा जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है अप्रगामी तरंगे। तो हम नेक्स्ट लेक्चर से अप्रगामी तरंगों का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।